राजधानी Patna में patna police का इकबाल खत्म हो चुका है और अपराध के ग्राफ में लगातार इजाफा होता जा रहा है। इसी कड़ी में कंकड़बाग इलाके में एक बड़ी वारदात को अपराधियों ने अंजाम दिया है। कंकड़बाग इलाके के बाईपास के पास अपराधियों ने सागरमल ज्वेलरी शॉप के एक कर्मचारी से साढ़े चार लाख रुपए की लूट की घटना को अंजाम दिया और मौके से अपराधी फरार हो गए। पूरे घटनाक्रम की बात कर ली जाए तो नियमित समय के अनुसार दुकान खुली थी, तभी उसके कर्म सागरमल ज्वेलरी शॉप के कर्मचारी SBI बैंक में चंदन कुमार जो कर्मचारी थे वो पैसे जमा करने जा रहे थे, तभी पहले से घात लगाए अपराधियों ने मौका देखते ही चंदन से साढ़े चार लाख रुपए की लूट की और मौके से फरार हो गए। इस घटना के बाद इलाके में सनसनी मच गई। आपको बता दें कि लगातार कंकड़बाग इलाके में अपराधियों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं और इसके पहले यानी 10 नवंबर को इसी महीने Tanishq showroom में अपराधियों ने तीन लाख रुपए की लूटपाट की घटना को अंजाम हुआ था और मौके से फरार हो गए थे। और इस घटना के बाद पुलिस की गश्ती पर सवाल भी उठा था। लगातार कंकड़बाग इलाके में Tanishq showroom के पास जहां पे यह वारदात घटी थी 10 नवंबर को, वहां से 500 मीटर की दूरी पर बिहार के डीजीपी का भी आवास था, लेकिन अपराधियों के दिलों से कहीं ना कहीं खौफ खत्म हो चुका है और लगातार बैक टू बैक बड़ी वारदात को अपराधी अंजाम दे रहे हैं। अब आप समझिए कि नवंबर महीने में ये दूसरी बड़ी वारदात को अपराधियों ने अंजाम दिया है। इस पूरे मामले को लेके पुलिस घटनास्थल पर पहुंच के मामले की जांच में जुट गई है। सीसीटीवी कैमरे को खंगाला जा रहा है, अपराधियों को पकड़ने की बातें कही जा रही है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि पुलिस के जो दावे हैं वो हवा में ही साबित होते हैं या अपराधियों को पकड़ लिया जाता है। लेकिन जिस प्रकार से Tanishq showroom और सागरमल ज्वेलरी शॉप से के कर्मचारी से साढ़े चार लाख रुपए की लूटपाट, ये साफ हो चुका है कि अपराधियों का मनोबल लगातार बढ़ते जा रहा। इस पूरे मामले को लेके क्या कुछ कहा है कंकड़बाग के थाना प्रभारी नीरज ठाकुर ने, जरा आप सुनिए।
सागरमल के स्टाफ चंदन कुमार, जो स्टेट बैंक में साढ़े चार लाख रुपया जमा करने हेतु गए हुए थे, बैंक के नज़दीक ओल्ड बाईपास के पास अज्ञात बाइक सवार द्वारा चंदन कुमार से साढ़े चार लाख रुपया की छिनतई कर ली गई है। आवश्यक कार्रवाई की जा रही है।
तो आपने सुना कि लगातार घटना की बारीकी से कंकड़बाग के थाना प्रभारी जानकारी दे रहे हैं और ये दावा कर रहे हैं कि जल्दी अपराधियों को पकड़ लिया जाएगा। और इस घटना के बाद जो कर्मचारी थे उनसे लगातार पुलिस पूछताछ भी कर रही है, हर एक एंगल से जांच किया जा रहा है, क्योंकि मामला संदिग्ध भी होता है। कई बार ऐसी घटनाएं होती है, जब इस तरह की वारदात होती है तो कहीं ना कहीं कर्मचारियों की भी संलिप्तता रहती है। पुलिस जांच कर रही है और जांच के बाद हर एक एंगल में जो जांचें होंगी और जांच के बाद जो सच्चाई सामने आएगी उसके बाद सत्यता कही जा सकती है। लेकिन इतना जरूर तय है कि कहीं ना कहीं नवंबर महीने में Tanishq showroom और सागरमल के कर्मचारी से लूटपाट की घटना ये सीधे तौर पे जाहिर करता है कि कहीं ना कहीं कंकड़बाग की जो गश्ती गाड़ी है, कंकड़बाग के जो थाना है, जो पुलिसकर्मी है, वो कहीं ना कहीं सुस्त नजर आ रहे हैं और इसी को लेके अपराधी लगातार बैक टू बैक बड़ी वारदात को अंजाम दे रहे हैं। Patna से darsh news के लिए रोहित कुमार की रिपोर्ट।